नारियल तेल में बस एक चीज मिला लो बाल इतनी तेजी से लंबे गने हो जाएंगे आप संभाल नहीं पाऊगे गेट लोंगर हैर सिक्रेट जी हाँ दोस्तों आज हम बालों किस तरीगे से जल्दी से ग्रोग कर सकते अगर आपके बालों की ग्रोथ काफी अटक गई है जिस तरीके से इस रेमेडी को तयार करना है स्टेप बाए स्टेप पूरी तरीके से आपको जानकरी दी जाएगी तो ध्यान से इस वीडियो को देखते रहे ना और आप इस चैनल पर पहली बार होते निचाए रेट इकलर आपको सब्सक्राइब लिखाओ दिख रहा होगा वहा वह को दोस्तों ध्यान रखना आपको प्योर कोकोनेट हेर रोल यूज करना अपको एक से दो स्पून के करीब एक बाएल के नदर को को निखाल लेना है अब दोस्तों दूसरी चीज एट करना है वह फ्रेश एलोगरा चेल धियान रखना है जो मार्किट मिलती है खुजबू वाली एलोरेजल का इस्तमाल नहीं करना है अभीज में सिर्फ आपको टुटरिल दिखाने के लिए एलोरेजल का इस्तमाल करना है आपको प्लांड बेजी एलोरेजल का इस्तमाल करना है एक से दो स्पून के करीब एलोरेजल को और एलोराजल अधर मिला देना है यहां दोस्तों आपके बालों में काफी अच्छी शाइन एड़ करता है बालों की ग्रोद को भी बढ़ाता है तो आपको ओने यह दो स्पूल एलोराजल को मिला देना है प्लानेट बेस दोनों जी जोग अच्छे से मिक्स करना है इसके अंदर आपको तिसरी और लास्ट चीज एड़ करना है वह है विटामिन एक से दो केपसूल विटामिन एक अंदर एंटी ऑक्षिडेंट भरपूर मातर में मोजूद है यह भी बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है यह बालों की इलाक्टिक शिटी को इंक्रीज करता है विटामिन ए बालों को श्ट्रोंगर होना थे बालों की सब्भी रूलों को दूर करने के लिए विटामिन ए की कैप्सुल का स्तमाल कर सकते इन सब बीच जोग अच्छे से मिक्स करने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखाए देगा अब दूसरो अच्छे रिसल्ट मिलेंगे आप एक दिन छोड़के इस रेमेडी का स्तमाल कर सकते हो बेस्ट रिचल के लिए